हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब। तो आइए शुरू करते हैं आज का हमारा जो लेक्चर। आज जो हम करने जा रहे हैं वो आपका हमारा नेक्स्ट जो रिएजेंट है Inorganicchemistry का, उसे करेंगे हम। अभी तक हमने पोटाशियम परमैंगनेट, पोटाशियम डाइक्रोमेट और पोटाशियम फेरोसाइनाइड किया है। अब जो हमारा नेक्स्ट रिएजेंट है, इसको भी आप सभी ने देखा ही हुआ है लैब में। ये हमारा जो रिएजेंट है that is sodium nitroprusside. शायद आप सभी को ध्यान में भी आ रहा होगा इसके बारे में, Sodiumnitroprusside. आज जो हम करने जा रहे हैं वो है आपका Sodiumnitroprusside. तो ये है हमारा आज का reagent that is sodium nitroprusside. इसका जो हमारा जनरल फार्मूला होता है that is sodium N A two nitroprusside, this is F E C N four twice five. साथ में हमारा यहाँ पे लिगेंड लगा होता है नाइट्रोसिल, और साथ में ये इसमें हमारे पास दो वाटर होते हैं, ठीक है। तो इसका जो नाम है that is nitrosyl, sodium nitrosyl pentacyanoferrate two, ठीक है। यहाँ पे आयरन जो है इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट अगर हम निकालें तो this will be plus two, ठीक है। तो आयरन हमारे पास यहाँ पे प्लस टू ऑक्सीडेशन स्टेट में है। तो जैसा कि मैंने कहा आयरन हमारा यहाँ पे प्लस टू ऑक्सीडेशन स्टेट में है। आइए निकालते हैं कि आयरन प्लस टू में कैसे आया। तो अगर मैं इस कम्प्लेक्स को इन द एनायनिक फॉर्म लिखूँ तो this will be F E C N whole twice five N O, दो सोडियम है तो this will be two negative charge, ठीक है। साइनाइड जो है आपके पास एनायनिक लिगेंड होता है, इसके ऊपर माइनस वन चार्ज होता है। यहाँ पे जो आपका लिगेंड है that is nitrosyl N O, ये यहाँ पे as a N O plus nitrosonium ion जो है वो एक्ट करता है। तो यहाँ पे इसका ऑक्सीडेशन स्टेट है प्लस वन, ठीक है। ध्यान में रखना है यहाँ पे न्यूट्रल नहीं है, यहाँ पे ये कैटायनिक फॉर्म में है एन ओ प्लस, ठीक है। तो अगर मैं यहाँ से इसके ऑक्सीडेशन स्टेट निकाल लूँ, एक्स प्लस फाइव साइनाइड है, हर एक के ऊपर माइनस वन चार्ज होगा along with plus one for nitrosonium ion is equal to net charge हमारे पास माइनस टू है। तो यहाँ से अगर हम ऑक्सीडेशन स्टेट निकाल लें so this will be minus five plus one equals to minus two, so X will be minus two plus four is equal to this will be plus two. So हमारा यहाँ पे आयरन जो है वो प्लस टू ऑक्सीडेशन स्टेट में है। तो आइए सबसे पहले करते हैं इसकी preparation कि हम किस तरह से Sodiumnitroprusside को बनाएंगे। तो फर्स्ट थिंग जो है वो है हमारी preparation of Sodiumnitroprusside. तो Sodiumnitroprusside को हम पोटाशियम फेरोसाइनाइड के थ्रू बनाते हैं। उसको हम बॉयल करते हैं with the nitric acid, solution को फिल्टर करते हैं, कूल करते हैं। हमारे पास क्रिस्टल बन जाएंगे वहाँ पे लास्ट में जाके, रेड कलर के क्रिस्टल्स बनते हैं हमारे पास पोटाशियम सॉरी Sodiumnitroprusside के। तो आइए देखते हैं हमारे पास किस तरह की रिएक्शंस रहती हैं। तो सबसे पहले हमारा पोटाशियम जो फेरोसाइनाइड होगा that is K four F E C N whole twice six, ठीक है। यहाँ पे भी आयरन हमारा प्लस टू ऑक्सीडेशन स्टेट में है। सिमिलरली इस तरह से आप निकाल सकते हैं, पहले जैसे मैंने पहले निकाल ली। इसको हम रिएक्ट करेंगे विद नाइट्रिक एसिड। जब हम नाइट्रिक एसिड के साथ रिएक्ट करवाएंगे तो हमारे पास यहाँ पे एसिड बन के आएगा, दैट इज फेरोसाइनिक एसिड। हमारे पास बनता है ferrocyanic acid, this is ferrocyanic acid along with यहाँ से हमारे पास पोटाशियम नाइट्रेट निकल जाएगा के एन ओ थ्री, ठीक है। बैलेंस कर सकते हैं हम आसानी से रिएक्शन को, चार नाइट्रेट लगेंगे, ठीक है। तो अब हमारे सेकंड स्टेप में क्या होगा, अब हमें पता है नाइट्रिक एसिड जो होता है हमारा, दिस इज oxidisingagent होता है, ठीक है। अ, इसकी हमने एक रिएक्शन की हुई है, that is as an oxidising behaviour. Nitrogen oxide निकालता है, वाटर निकालता है और साथ में हमारे पास यहाँ से तीन नेसेंट ऑक्सीजन निकलते हैं। दैट मीन्स हमारे पास नाइट्रिक एसिड क्या कर सकता है, ये जो हमारा फेरोसाइनिक एसिड बना इसको ऑक्सीडाइज कर सकता है। किसके अंदर करेगा, यहाँ पे है हमारे पास ferro, ferro means iron is plus, plus two oxidation state, ठीक है। तो अब हमारी ये जो प्लस टू ऑक्सीडेशन स्टेट है आयरन की, ये ऑक्सीडाइज होकर किस में जाएगी, प्लस थ्री में। प्लस थ्री है हमारी फेरी। तो अब हमारे पास जो आपका फेरोसाइनिक एसिड है ये ऑक्सीडाइज हो जाएगा किसके अंदर, फेरी के अंदर। फेरी के लिए आयरन आपका प्लस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट में आएगा। So this is ferricyanic acid, ठीक है। अ, आसानी से बैलेंस भी कर सकते हैं हम इन रिएक्शंस को, और साथ में हमारे पास यहाँ से वाटर निकल जाएगा, ठीक है। तो हमने क्या किया, सबसे पहले हमने पोटाशियम फेरोसाइनाइड से हमने बनाया फेरोसाइनिक एसिड। अब उसको ऑक्सीडाइज कर दिया हमारे पास नाइट्रिक एसिड के through into the ferricyanic acid. अब ये जो फेरो, फेरिसाइनिक एसिड होता है इसको हम रिएक्ट करवाते हैं with the nitrosyl ligand, that is nitric oxide के साथ हम इसको रिएक्ट करवाएंगे। ये रिएक्ट करवा, रिएक्ट करके हमारे पास this will give you nitroprussic acid, that is F E C N whole twice five. यहाँ से एक साइनाइड निकल, निकाल, निकाल देगा और नाइट्रोसिल जो है वो सब्सटीट्यूट हो जाएगा, ठीक है। साथ में एच सी एन निकल गया, so this is our nitroprussic acid, ठीक है। पर हमें बनाना क्या है, Sodiumnitroprusside, ठीक है। एंड में हम इसको न्यूट्रलाइज कर लेंगे by adding sodium carbonate. Sodium carbonate जब हम डालेंगे तो हमारे पास फाइनली जो हमें डिजायर्ड, हमारा जो डिजायर्ड प्रोडक्ट है that is sodium nitroprusside N A two F E C N whole twice five N O, ये बन के आ जाएगा। So this is our sodium nitro Prusside, ठीक है, अलॉन्ग विद यहाँ पे आपका वाटर और कार्बन डाइऑक्साइड गैस निकलती है, ठीक है। तो ये है हमारी preparation Sodiumnitroprusside को लेके। अ, अगर इसको हम बात करें properties को, हम नेक्स्ट जो थिंग है इसकी that is properties, इनको डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहली बात तो ये होता कैसे है, जो Sodiumnitroprusside है आपका, ठीक है, आयनिक सॉलिड है आपके पास, ये सॉलिड होता है हमारे पास और ये रेड, रेड कलर का होता है। This is ruby red crystalline solid, solid है हमारे पास, अ, रूबी रेड कलर का। अ, सॉल्युबिलिटी अगर हम बात करें तो पानी में भी सॉल्युबल होता है, अल्कोहल में सॉल्युबल होता है, लेकिन इसका जो सोल्यूशन होता है वो इतना ज़्यादा स्टेबल नहीं होता है, ठीक है। अब जो नेक्स्ट सबसे बड़ा इसका यूज़ है, जो आप सभी ने लेबोरेटरीज में किया हुआ है, वो आप सभी को पता भी होगा कि Sodiumnitroprusside को हम यूज़ करते हैं during the detection of sulphur as an element, that is sulphide ion के डिटेक्शन के लिए हम Sodiumnitroprusside का यूज़ करते हैं। That is आपका एसिडिक रेडिकल है सल्फाइड, वहाँ पे हम इसकी डिटेक्शन के लिए करते हैं, या फिर अगर हमें सिंपल, अ, डिटेक्शन करनी हो एलिमेंट्स की तो हम सल्फर की डिटेक्शन के लिए इसका यूज़ करते हैं। हम सबसे पहले आपका जो सोडियम एक्सट्रैक्ट है वो बनाते हैं, फिर हम बाद में Sodiumnitroprusside टेस्ट करेंगे फॉर दी सल्फर आयन। तो टेस्ट देख लेते हैं कि सल्फाइड आयन को हम कैसे डिटेक्ट करेंगे। Action with sulphide ions, sulphide ion होते हैं हमारे पास एस टू नेगेटिव, ठीक है, आप सभी को पता ही है एसिडिक रेडिकल्स में आप सभी ने किया ही है इन सभी को, बेसिक रेडिकल में भी आप सभी ने किया हुआ है। जब हम H two S gas pass करते हैं, सल्फाइड्स बनाते हैं हम, ठीक है, तो एच टू एस गैस जो हम पास करते हैं वहाँ पे यही है आपका सल्फाइड आयंस, इसके ही प्रेसिपिटेट बन के आते हैं। जो भी आपके बेसिक रेडिकल्स होंगे वो इसी के साथ रिएक्ट करेंगे। पर अभी हम यहाँ पे फिलहाल आपका एसिडिक रेडिकल्स कर रहे हैं, डिटेक्शन ऑफ सल्फाइड आयन। तो सल्फाइड आयन की डिटेक्शन के लिए अगर आप सभी को ध्यान में हो तो हमारे पास सबसे पहले होगा क्या, सल्फाइड आयन प्रेजेंट होंगे। मान लो सोडियम एक्सट्रैक्ट बनाया हुआ है हमने, ठीक है, तो सोडियम आयन जो होगा वो सल्फ-, सल्फर के साथ रिएक्ट करके सोडियम सल्फाइड बना देगा। सो हमें सल्फाइड आयन मिल गए एस टू नेगेटिव। अब ये रिएक्ट करेंगे हमारे पास किसके साथ, Sodiumnitroprusside के साथ। This is our Sodiumnitroprusside, ठीक है। इनके साथ रिएक्ट करने के बाद अगर आपको ध्यान में हो, हमारे पास, अ, वायलेट जैसा कलर बन के आता था, पर्पल जैसा सोल्यूशन बन के आता था। सल्फाइड्स के लिए हम दो टेस्ट करते थे। अ, सल्फर के लिए जो हम मैं बता रहा हूँ आपको पास डिटेक्शन ऑफ सल्फर के लिए, अ, जब हम सोडियम एक्सट्रैक्ट बनाते हैं तो हम दो टेस्ट करते हैं। One is our lead acetate test और जो दूसरा टेस्ट हम करते हैं that is your Sodiumnitroprusside test. जब हम लेड एसीटेट टेस्ट करते हैं तो हमारे पास ब्लैक कलर के प्रेसिपिटेट बन के आते हैं, और जब हम Sodiumnitroprusside टेस्ट करते हैं तो हमारे पास वायलेट या फिर आप बोल सकते हैं पर्पल कलर का सोल्यूशन जैसा बन के आता है हमारे पास। तो होगा क्या, वो जो आपका वायलेट या पर्पल कलर बन के आ रहा है, uh, this is due to the formation of This that is ये जो हमारा बन के आएगा ये बनता है हमारे पास, ठीक है। इसकी वजह से हमारे पास ये जो आपका कम्प्लेक्स बना, due to the formation of this complex हमारे पास वायलेट या फिर आप बोल सकते हैं वो पर्पल जैसा कलर बन के आएगा, ठीक है। तो सल्फाइड आयन रिएक्ट करेंगे इस कम्प्लेक्स के साथ और हमारे पास यहाँ पे ये स्पीसीज बन के आएगा, ये कम्प्लेक्स बन जाएगा हमारा। अब जो हमारा नेक्स्ट टेस्ट है that is reaction with the silver nitrate solution, कि सिल्वर नाइट्रेट के साथ किस तरह से ये रिएक्ट करेगा। तो जब हम, जब हम, अ, Sodiumnitroprusside को रिएक्ट करवाएँगे with the silver nitrate AgNO3, ठीक है, तब हमारे पास यहाँ पे सिल्वर nitroprusside बन के आएगा। Silver nitroprusside, this is your FeCN whole twice five NO, और साथ में हमारे पास यहाँ के बन के आएगा सोडियम नाइट्रेट NaNO3, ठीक है। बैलेंस कर सकते हैं हम आसानी से रिएक्शन को, ठीक है। तो यहाँ पे इसके प्रेसिपिटेट जो है आपके पास फ्लैश कलर के वो अपीयर हो जाएँगे। This is flesh coloured precipitate जो है इसके बन के आएँगे जब हम इस Sodiumnitroprusside को रिएक्ट करवाएँगे with the silver nitrate. Similarly जो हमारी नेक्स्ट रिएक्शन है that is our Baedeker reaction. इस रिएक्शन में हम क्या करते हैं, जो हमारी नेक्स्ट रिएक्शन है that is Baedeker reaction, इसमें हम सल्फाइट आयन जो हैं उनको डिटेक्ट करते हैं। दैट इज सल्फाइट आयन के साथ हम रिएक्शन देखेंगे विद द Sodiumnitroprusside. तो इसमें हमारे पास होता क्या है कि सोडियम, जैसे मान लो सल्फाइट है हमारे पास, एग्जांपल है सोडियम सल्फाइट, ये रिएक्ट करेगा Sodiumnitroprusside के साथ, ठीक है। Sodiumnitroprusside के साथ रिएक्ट करने के बाद ये हमारे पास रेड कलर का कम्प्लेक्स बनाता है, that is N A four F E C N whole twice five N O, और साथ में हमारे पास यहाँ पे सल्फाइट आयन जो है वो लग जाएँगे, ठीक है। तो ये कम्प्लेक्स बनता है आपका, this is of red colour. तो यहाँ से हम सल्फाइट आयन की डिटेक्शन भी कर सकते हैं। अब हम नेक्स्ट जो इसकी लास्ट रिएक्शन लिखेंगे that will be reaction with the alkalis, कि आपके पास अल्कलीज के साथ कैसे रिएक्ट करता है, that is its reaction with alkali. Example है हमारे पास सोडियम हाइड्रोक्साइड का, कि सोडियम हाइड्रोक्साइड के साथ हमारे पास जो आपका रिएजेंट है Sodiumnitroprusside, ये कैसे रिएक्ट करेगा। तो अल्कलीज के साथ रिएक्ट करके हमारे पास ये, अ, फेरोसाइनाइड बना देगा, ठीक है। This will give you ferrocyanides, this is our ferrocyanide N A four F E C N whole twice six, ठीक है। आयरन आपका प्लस टू में है, फेरोसाइनाइड बन जाएगा। अ, साथ में हमारे पास यहाँ से फेरस हाइड्रोक्साइड बनता है along with सोडियम नाइट्रेट निकलेगा, सोडियम नाइट्रेट और साथ में आपका वाटर, ठीक है। बैलेंस कर सकते हैं आप इस पूरी रिएक्शन को आसानी के साथ, ईजिली आप बैलेंस कर पाएंगे इस रिएक्शन को। This will be six and this is fourteen, और यहाँ से हमारे पास पांच कम्प्लेक्स में आ जाएंगे, six C D, sodium nitrate, six is our water and along with ferrous sulphate, ठीक है। तो अब जो नेक्स्ट थिंग है हमारे पास इसको लेके, वो इसके यूजेस हैं। तो यूजेस एज ऑलरेडी हमने कर लिए हैं कि हमारे पास डिटेक्शन के लिए यूज़ किया जाता है इसको सल्फाइड आयंस के लिए इन द क्वालिटेटिव एनालिसिस। इसके अलावा हम इस जो Sodiumnitroprusside है इसको हम कीटोन्स की डिटेक्शन में भी यूज़ करते हैं, in the detection of ketones, क्योंकि कीटोन्स के साथ जब ये रिएक्ट करता है तो ये आपके पास वायलेट रेड कलर जो है वो प्रोड्यूस करता है, ठीक है। This will give you violet red colour. तब हम वहाँ से कीटोन्स की डिटेक्शन जो है उनको भी हम आइडेंटिफाई कर सकते हैं in the presence of some base, कि हमारे पास Sodiumnitroprusside जो है वो उनके डिटेक्शन के लिए यूज़ किया जा सकता है। अब लास्ट जो थिंग है दैट इज़ इट्स structure, कि इसका structure किस तरह से होगा। तो अगर आप इस, uh, इस रिएजेंट को आप ध्यान से देखें तो इजी जैसा है, uh, छः लीगेंड लगे हुए हैं, पांच साइनाइड हैं, एक हमारा नाइट्रोसिल है, ठीक है। छः लीगेंड है तो डेफिनेटली ऑक्टाहेड्रल एनवायरनमेंट रहेगा इसका, ऑक्टाहेड्रल structure होगा जिसमें आयरन हमारा सेंट्रल मेटल है, ठीक है, आयरन सेंटर पे होगा और यहाँ पे हमारे पास पांच जो हैं वो साइनाइड आयन लगे होंगे, these are our five cyanide ion, और जो लास्ट होगा हमारा दिस विल बी नाइट्रोसिल, ठीक है, और नेट जो चार्ज आएगा this will be two negative. So this is all about this reagent that is sodium nitroprusside. अब हमारे पास दो रिएजेंट बचे हैं, one I think is hexaammine cobalt, शायद कोबाल्टेट थ्री है आपके पास, and one is cobalti nitrate nitrite है। Uh, इनको हम नेक्स्ट लेक्चर्स में देखेंगे। So till then thank you.